सेल्स वॉल्यूम जनरेट करने के बाद भी हम लॉस में होंगे। उसको जंगल में एक मोबाइल और एक लैपटॉप दे दो और इंटरनेट कनेक्शन दे दो, वो वहीं पे बिजनेस कर लेगा। इस तरह से कॉम्बिनेशन बनाना है, इस तरह से अपसेलिंग करनी है और इस तरह से अगर आठ हजार, दस हजार, पंद्रह हजार खर्च कर रहे हैं तो उसकी कॉस्ट कम कैसे हो सकती है। सेल्स को बढ़ाने के ना कई सारे तरीके हैं, जिसमें सबसे पहला क्या है, स्टार्ट बंडल सेलिंग। और बंडल सेलिंग का मतलब क्या है, कई प्रोडक्ट्स इस तरह के होते हैं जिसमें कंपनी का रेशियो ऑफ profit ना के बराबर होता है, और कई प्रोडक्ट्स इस तरह के होते हैं जिसमें profit होता ही नहीं है, उसको बेचने में भी लॉस होता है, पर वो कनेक्टिविटी बनाए रखने का तरीका होता है। मैं एक एग्जांपल देता हूं सर, मेरे एक फ्रेंड है, उन कंस्ट्रक्शन मटेरियल वो सप्लाई करते हैं, बहुत सारी कंपनी है, लेकिन वो फिर भी बहुत ज्यादा ग्रो कर गए। तो उसके पीछे की स्ट्रेटेजी मैंने उनसे पूछा कि यार सीमेंट, बदरपुर, रोड़ी, सरिया, ईंट, मिट्टी, ये तो सबके काम एक जैसे हैं, फिर भी आप ज्यादा ग्रो कैसे कर गए? तो उन्होंने कहा मैंने इस इंडस्ट्री की एक नब्ज को पकड़ा, मैंने ये समझा कि मेरा क्लाइंट सबसे ज्यादा क्या चीज चेक करता है। तो उन्होंने बताया कि क्लाइंट जब आके पूछता है ना, तो मैं पूछने से पहले ही समझ जाता हूं, जब वो पूछता है सवाल तो मैं समझ जाता हूं कि ये रिसर्च करके आया है या नहीं। क्लाइंट जो आके पूछता है ना, श्री राम का 315 नंबर सीमेंट का कट्टा कितने का है, इसका मतलब वो कोचिंग करके आया हुआ है। तो जो कट्टा तीन सौ बावन रुपए का आता है, वो बोलता है 348 रुपए का है। कितने रुपए लॉस में? 4 रुपए लॉस में। मैंने कहा इससे तो आपको घाटा हो जाता है। उन्होंने कहा नहीं, कहते इससे मेरा वो क्लाइंट कंफर्म हो जाता है। एक बिल्डिंग में 1000 से ज्यादा बैग नहीं लगते, एक, एक लेंटर में 1000 से ज्यादा बैग नहीं लगते, और एक बिल्डिंग में 4 लेंटर पड़ते हैं। यस और नो? जनरली 4 लेंटर होते हैं। तो एक लेंटर पे कितने मैंने दिए? 4000, तो चार चौक 16,000 रुपए। और वो पूरे इंडिया में कहीं भी घूम के आ जाए उसको 4 रुपए सस्ता मिलेगा ही नहीं, क्योंकि परचेज ही नहीं है, वो लॉस में दे रहा होता है। मैंने कहा इसका बेनिफिट क्या है? कि इसका बेनिफिट ये है कि 4 रुपए लॉस में उसको कोई नहीं दे रहा, लेकिन सच बताऊं तो सीमेंट में profit 1 रुपए ज्यादा होता ही नहीं है, लेकिन वो रोड़ी, सरिया, बदरपुर, रेत और बहुत सारी चीजें हैं ना, उस पर ट्रस्ट बिल्ड हो गया। और उसके बाद में हर, हर एक ट्रक पर मुझे 2000 रुपए बचते हैं, किसी पे 3000 बचते हैं, किसी में 5000 बचते हैं, और पूरी बिल्डिंग में लगभग 60 से 70 हजार रुपए मुझे बचते हैं। और सिर्फ 12,000 रुपए मार्केटिंग पे मैं खर्च करता हूं, वो भी केवल वर्ड मार्केटिंग। तो बंडल सेलिंग का मतलब क्या है? हमारे कुछ ऐसे प्राइम प्रोडक्ट हैं जिसकी मार्केट में डिमांड ज्यादा है, तो डिमांड ज्यादा है लेकिन उसमें हमारा profit नहीं है। अब अगर बिना profit की चीज को ही हम बेचते रहेंगे तो बेचने के बाद भी, सेल्स वॉल्यूम जनरेट करने के बाद भी हम लॉस में होंगे। तो तरीका क्या है, कई चीजों का एक बंडल बनाया जाता है और जब कॉम्बिनेशन बना के करेंगे तो एक चीज की सेल की वजह से कई सेल्स की सेल्स बढ़ जाएगी। और यहां पर हमारा साइकोलॉजिकल मेथड बहुत ज्यादा काम करता है कि किस तरह की साइकोलॉजी में हम बंडल सेलिंग करें ताकि हमारा सेल्स का वॉल्यूम थोड़ा डिफरेंट आए। नेक्स्ट जो दूसरा दिया है वो start cross selling. Cross selling में जब एक तरह की डिमांड जनरेट होती है ना, तो उसके अलावा दूसरे प्रोडक्ट के लिए हमें पिच करना जरूरी है। हमें से कई लोग ना जिस चीज की डिमांड है केवल उसी पर बात करते हैं, क्रॉस सेलिंग नहीं करते हैं। क्रॉस सेलिंग जितने भी आप देखो, बहुत सारे सेल्समैन के पास जाओगे ना, जीन्स लेने गए, टी शर्ट लेने गए, आपने टी शर्ट ले भी ली, सर और बताओ, बार बार पूछेंगे और बताओ, ये कहेंगे सर इस टी शर्ट के साथ ना ये ट्राउजर बहुत जचता है, देख लो सर लेना मत। वो आपको जबरदस्ती दिखा दिखा के दिखा दिखा के माइंड मेकअप कर देगा कि यार इसके साथ ये ले ही लो। जैसे ही ट्राउजर लिया, वो तीसरी चीज के लिए पिच करेगा, सर बेल्ट, मेरे पास बढ़िया नई बेल्ट आई हुई है लेदर की। मीन टू से पिचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको क्रॉस सेलिंग करनी है, और क्रॉस सेलिंग का मतलब क्या है, जिस प्रोडक्ट में वो व्यक्ति आपसे डील कर रहा है वो तो कर ही रहा है ना डील, उसके लिए हमें बंडल सेलिंग तैयार करनी है और साथ में क्रॉस सेल करना है। क्रॉस सेल का मतलब और भी जो प्रोडक्ट है उसके लिए पिच जरूर करना है। अभी कई लोग अप सेलिंग का फार्मूला इस्तेमाल नहीं करते, और अप सेलिंग का मतलब क्या है, आपके प्रोडक्ट में ना एक प्रोडक्ट रेंज होती है। जैसे मान लेते हैं एक टूथपेस्ट है, या मान लेते हैं एक पाउडर, एक क्रीम है, तो क्रीम का एक सैशे पाउच भी होता है, फिर उसका 20 एम एल पाउच भी होता है, 50 एम एल भी होता है, 100 भी होता है, एक 1 लीटर भी होता है। यस और नो? तो हम लोग क्या करते हैं, हम कभी भी अप सेलिंग नहीं करते। जिसकी डिमांड आ रही है ना, उसने कहा जी 200 पाउच नोट कर लो, आपने 200 पाउच नोट कर ली। तो अप सेलिंग का मतलब है कि उनको उनकी स्कीम, उनके सिस्टम, उनके मेथड को समझा के नेक्स्ट प्रोडक्ट खरीदने के लिए तैयार करना, और उनको यह भी बताना कि उनका कंज्यूमर कैसे वो प्रोडक्ट खरीद सकता है। प्रॉब्लम यह नहीं है कि आपने शैशे बेच दिए लेकिन हमें बेचना क्या है, 1 लीटर बॉटल। प्रॉब्लम यह है कि जो बायर है, मतलब आपका जो डीलर है, डिस्ट्रीब्यूटर है, उसको यह नहीं पता कि 1 लीटर वाली बॉटल कैसे बिकेगी। Is that clear? क्योंकि उसको पता ही 1 रुपए का शैशा शैशे कैसे बेचना है उसके बारे में, तो वो उसी को पकड़ता है। और आप कोशिश कर रहे हो कि 1 लीटर की बॉटल बेच दूं, पर उसको यह नहीं पता कि 1 लीटर की बॉटल कैसे बेचनी है। तो यहां पर जरूरी है coordination between you and their client. उनकी डीलिंग करने के लिए आप कैसे उनको पिच करेंगे और वो कैसे आगे पिच करेंगे, उसकी स्कीम्स होती हैं। जैसे आप देखिए ना, buy one get one free, या होता है कि अगर एक 10 एम एल में इतना है लेकिन 10 एम एल के 10 पाउचेज में इतना है, तो पूरी बॉटल में इतना और इतना profit होता है। आजकल आप देखिए जितनी भी कंपनीज हैं, रिलायंस फ्रेश है या बिग बाजार है, वो इसी तरह की स्कीम्स निकालती हैं। तो यहां पर हमें क्या करना है, स्टार्ट अप सेलिंग। और अप सेलिंग का मतलब यह है कि आपके एक तरह के प्रोडक्ट की जिसकी डिमांड है उसकी ज्यादा क्वांटिटी वाले प्रोडक्ट, उसके ज्यादा प्राइसिंग वाले प्रोडक्ट, उसकी ज्यादा वैल्यू वाले प्रोडक्ट सेल आउट करने का ट्राई करना। Is that fine? And the next, that is increase ticket price. ये अप सेलिंग की तरह ही है। टिकट प्राइस का मतलब हमारे पास जो प्रोडक्ट है उसकी एक रेंज होती है पूरी, और हम किसी भी एक पर्टिकुलर रेंज को पकड़ते हैं और उसी पर फोकस करना शुरू करते हैं। तो कई बार क्या होता है कि ये गाइड करना होता है कि सर इस टिकट प्राइस पर हमारे ये ये प्रोडक्ट्स इतने हैं, लेकिन इतनी सेल्स पर आपको ये बेनिफिट होने वाला है। कुछ साइकोलॉजिकल सेल्स स्कीम्स आप लोग अपने पॉइंट ऑफ व्यू पर डिस्कस करते हैं और कुछ आपके बॉस या आपकी कंपनी की स्ट्रेटेजी आपको देती है कि भाई हमें हमारे प्रोडक्ट का इस तरह से कॉम्बिनेशन बनाना है, इस तरह से अपसेलिंग करनी है और इस तरह से टिकट प्राइसिंग को इंक्रीज करना है। इसके अलावा कमीशन एजेंट, अभी कुछ लोग क्या होता है कि जरूरी नहीं है कि आप कंपनी के एम्प्लॉय हैं तो आपके कोई इंसेंटिव मिल रहा है, आपके साथ भी ऐसे लोग मिल जाते हैं कई बार। आजकल इतनी बेरोजगारी है कि लोग नेटवर्क का इस्तेमाल कर रहे हैं और नेटवर्क में कुछ लोग रिलेशन पर काम कर रहे हैं, कुछ लोग कमीशन पर काम कर रहे हैं। तो आप ही की इंडस्ट्री में आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो सेम इंडस्ट्री में होंगे पर आपके कॉम्पिटिटर नहीं होंगे। आजकल लीड्स बिकती है ना मार्केट में, तो आप कमीशन एजेंट कह लो, लीड बाइंग कह लो। जैसे मान लीजिए कोई एफएमसीजी कंपनी का एक डिस्ट्रीब्यूटर है, पतंजलि का डिस्ट्रीब्यूटर है, घी तेल ये सारी चीजें बेचता है। डिस्ट्रीब्यूटर है, इसका मतलब वो व्यक्ति डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पर काम कर रहा है, यस और नो? अगर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पर वो व्यक्ति है और उसका कोई सेल्स एग्जीक्यूटिव या उसका कोई अननोन पर्सन आपको बोलता है एक बढ़िया लीड से मीटिंग कराता हूं, बता मुझे क्या देगा, तो आप ये बात अपने सर को बोलते हो, सर बताओ उसको क्या देंगे। सर कहेंगे ये तो रोज यही काम रहेगा, हमें क्या पता वो ले भी रहा है नहीं, क्योंकि उनको नहीं पता ना कि आप किससे मिल रहे हैं। तो अपने रिलेशन को डेवलप करने के लिए भी आप अपने कमीशन एजेंट ढूंढ सकते हैं। Cost of customer acquisition, customer acquisition का मतलब क्या है? किसी भी एक ग्राहक से डील करने के लिए जो हमारी कॉस्ट आ रही है, खर्चा आ रहा है, वो कितना आ रहा है। जैसे आप कहते हैं कि मुझे पंजाब मीटिंग करने जाना है या किसी भी स्टेट में मीटिंग करने जाना है सर, और वहां जाने का और कोई जरिया नहीं है, वहां ट्रेन जाती है और वहां जाऊंगा तो रात को स्टे भी करूंगा। हम लोग एक कस्टमर को अचीव करने के लिए अगर आठ हजार, दस हजार, पंद्रह हजार खर्च कर रहे हैं तो उसकी कॉस्ट कम कैसे हो सकती है? इसका मतलब ये नहीं है कि ट्रेन की टिकट में आधे में बैठ के जाऊंगा और आधा दौड़ के, रूम जो लूंगा उसकी कॉस्ट कम कैसे करूंगा, खाना एक टाइम ही खाऊंगा, ऐसे नहीं। कस्टमर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन का मतलब है कि आप कुछ ऐसा करें कि वो कॉस्ट अपने आप पांच छह सात आठ लोगों में डिवाइड हो जाए। मतलब एक टारगेटेड एरिया में अगर आप जा रहे हैं तो वहां मल्टीपल मीटिंग्स कैसे कर सकते हैं, मतलब उस जोन में और कौन-कौन से पोटेंशियल कस्टमर हो सकते हैं, इसकी इंफॉर्मेशन कैसे निकाल सकते हैं। और इसका सबसे बेस्ट तरीका क्या है? फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप। कई सारे व्हाट्सएप ग्रुप ऐसे होते हैं जो सेल्स वाली टीम के बने हुए हैं, मार्केटिंग वालों के बने हुए हैं, फ्रेंड सर्कल के बने हुए हैं, बिजनेस ग्रुप के बने हुए हैं, जॉब एसोसिएशंस के बने हुए हैं। आपके ही हर, मैं गारंटी करता हूं यहां बैठे हुए हर व्यक्ति के फोन में कम से कम दस ग्रुप जरूर हैं, मिनिमम बोला है मैंने, मिनिमम दस हर व्यक्ति के फोन में है, और उनमें से चार पांच ग्रुप ऐसे होते हैं जिसमें एडमिन राइट के अलावा कोई भी पोस्ट कर सकता है। तो कहीं भी अगर आप जा रहे हैं उसकी मीटिंग की इंफॉर्मेशन जब आप ग्रुप में पोस्ट करते हैं तो कई पोटेंशियल लोग आपसे मिलने के लिए तैयार हो जाते हैं। नेक्स्ट, परफॉर्मेंस मार्केटिंग। और परफॉर्मेंस मार्केटिंग का मतलब क्या है, थोड़ा सा यहां पर डिफरेंशिएशन बताता हूं। हम में से बहुत सारे लोग ना Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, WhatsApp, इन सब का इस्तेमाल कर रहे हैं। कई सारी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी पैसे लेके काम करती है, यस और नो। लेकिन कई सारी डिजिटल मार्केटिंग के फ्री इन्फ्लुएंसर वो कहते हैं कि सर आपके पास प्रोडक्ट है तो हम लीड पे शेयरिंग कर लेंगे। तो केवल आपको ऐसे फ्री इन्फ्लुएंसर डिजिटल मार्केटर ढूंढने हैं।
और जैसे ही आप जस्ट डायल को बोलोगे ना, कौन इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के लिए चाहिए, डिजिटल मार्केटिंग के लिए चाहिए, वो बहुत सारे नंबर आपको शेयर कर देंगे। सबसे बात करो। सेल्स का बंदा तो वो आदमी है जो एक कमरे में बैठे बैठे उसको जंगल में एक मोबाइल और एक लैपटॉप दे दो और इंटरनेट कनेक्शन दे दो, वो वहीं पे बिजनेस कर लेगा। जैसे हिंदुस्तान में शराब का ठेका कहीं भी खोल दो चल जाता है, यस और नो? Yes. उसके लिए प्राइम लोकेशन नहीं चाहिए, उसके लिए सिर्फ एक जगह चाहिए, चाहे बेसमेंट हो और गली का लास्ट कोना हो, भीड़ अपने आप आ जाएगी। सेल्स करने की जरूरत नहीं ज्यादा, सिर्फ पता लगना चाहिए लोगों को।